Hello friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी हम लोग जिस शेयर के बारे में बात करेंगे, देखिए यहाँ पे ऐसे शेयर की बात करेंगे जो कि बजट सेशन से रिलेटेड तो हो, बट बजट सेशन कैसा भी आए इसको जो है उसका प्रभाव ज़्यादा न पड़े। और बजट अच्छा आता है तो भी आपको अच्छा देखने को मिले और बजट ख़राब आता है तो बहुत बुरा होता हुआ नहीं आएगा, क्योंकि ये शेयर है आपका टीडीपीएस का। और टीडीपीएस की बात करें तो td power system से नाम से लिस्टेड है कंपनी। और बात करें तो ये मैन्युफैक्चर क्या करता है, ये जनरेटर और मोटर बनाता है और किस किस सेक्टर के लिए बनाता है, तो इसमें देखिए सारे सेक्टर्स आ जाते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, है आपको बजट को लेके। तो उसमें देखिए आपका रिन्यूएबल सेक्टर है, पेपर सेक्टर है, टेक्सटाइल है, मरीन है, थर्मल एनर्जी है, स्टील्स है, रेलवे है, शुगर एथेनॉल की बात करें, ऑयल एंड गैस की बात करें, चाहे इरिगेशन की बात करें, तो इस सारे सेक्टर्स के लिए ये स्पेसिफिक मोटर्स जो है और इसके लिए एप्लीकेशन बनाता है, सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। और इसी को देखते हुए हमने जो है यहाँ पे इस शेयर को चूज किया। इसके साथ साथ देखें तो इसका फंडामेंटल काफ़ी अच्छा है जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। और इसके साथ इसके टेक्निकल्स भी देखें तो काफ़ी बढ़िया दिखाई देता है, काफ़ी अट्रैक्टिव दिखाई देता है। और यही सारे रीजंस है इस शेयर को डिस्कस करने के लिए। तो चलिए इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं और पहले फंडामेंटल को देखते हैं। तो दोस्तों फंडामेंटल पर यदि बात करें तो टीडी पावर का एक झलक हम लोग देख लेते हैं कि ये क्या करता है। तो सबसे पहले देखा जाए कि इसका जो है डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट बनाता है और वाइड रेंज ऑफ टरबाइन जो है ये बनाते हैं, चाहे स्टीम से हो, चाहे गैस हो, हाइड्रो हो, विंड हो, इन सब के लिए। उसके बाद इंजन की बात करें तो डीजल इंजन और गैस के लिए बनाती है। इसके साथ अब तक इसने क्या किया है, तो अब तक इसने देखा जाए तो मैन्युफैक्चर किए हैं 6297 generator including generator exported to 103 country. तो 103 कंट्री में इन्होंने अपने जनरेटर भेजे हैं। और कैपेसिटी देखा जाए मेगावाट में तो 45,653 जो है इनका मेगावाट कैपेसिटी है। और इसका बाद इसके बाद बात करें तो लीडिंग मैन्युफैक्चरर है एसी जनरेटर का। और इसने देखा जाए तो अभी तक जो है जो है वन एक से ले एक से लेकर one to two hundred fifty megawatt के जो है स्पेक्ट्रम के प्रोडक्ट जो है बनाता है। इसके साथ बात करें तो state of art manufacturing facilities है। सबसे बड़ी बात कंपनी जो है डेब्ट फ्री है आपका यहाँ पे। और बात करें तो इस यहाँ पे बात करें सेल्स की तो यहाँ पे इनका जो स्टोर इंजीनियरिंग है, कंसल्टेंट रिलेशनशिप है और इसके साथ टेक्नोलॉजिकल ऑनरशिप भी इसके पास आपको देखने को मिलता है। और बात करें यदि कंट्री ऑफ प्रेजेंस की, किस किस देशों में, किस किस कंट्रीज में इन्होंने जो है अब तक जो है मोटर इंस्टॉल किए हैं, तो यदि एशिया की बात की जाए जिसमें इंडिया भी है, इंक्लूडिंग इंडिया, चाइना, पाकिस्तान और चाहे सऊदी अरब, ये सारे कंट्रीज आपके आ जाते हैं। तो एशिया की बात करें, पूरे एशिया की बात करें तो यहाँ पे जो है 4780 जनरेटर्स जो है इन्होंने इंस्टॉल किए हैं, जिसमें से देखा जाए तो हेडक्वार्टर इनका जो है इंडिया में है और इनका सेल्स ऑफिस जो है जापान में आपको देखने को मिलता है। क्योंकि जब इन्होंने शुरू किया था तो जापानी कंपनी को ही से ही टेक्नोलॉजी लेके इन्होंने जो है अपना बिजनेस शुरू किया था। और बात करें यहाँ पे यूरोप में तो 783 जनरेटर जो है यूरोप में, जहाँ पे इनका सेल्स ऑफिस जो है जर्मनी में आपको देखने को मिलता है। इसके बाद इनका टी डी पी एस का फैक्ट्री जो है इस्तानबुल टर्की में आपको देखने को मिलता है। और साउथ अफ्रीका में देखें तो 49 जनरेटर, अफ्रीका में देखें 272 और बात करें नॉर्थ अमेरिका में तो 253 जनरेटर जो है सप्लाई किए हैं, वो इंस्टॉल्ड किए हैं। और इनका जो है देखा जाए सेल्स ऑफिस ओहियो यूएसए में आपको देखने को मिलता है। तो डिफरेंट कंट्रीज में इनका प्रेजेंस है, मल्टीनेशनल कंपनी है, 103 कंट्रीज में प्रेजेंस है, इंस्टॉल्ड कैपेसिटी काफ़ी अच्छा है। अब बात करें कि इसके बाद आपको क्या देखना चाहिए, जो कि आपको Budget से रिलेटेड यदि अच्छी बातें आएंगी तो किस किस क्षेत्र में आएंगी। आपको मरीन से रिलेटेड, चाहे आपका देखा जाए तो रिन्यूएबल पावर से रिलेटेड, रेलवे से रिलेटेड, ये सारे को। अब यहाँ पर देखते हैं कि किस तरह का ग्रोथ जो है रहा है, तो इस चार्ट से आपको समझ में आ जाएगा। यदि हम बात करें तो अच्छा खासा देखा जाए तो चार हज़ार दो सौ पैंसठ जनरेटर जो इंस्टॉल किए हैं एफ वाई फोर्टीन से ट्वेंटी फोर तक, और यहाँ पर देखा जाए तो फोर्टी वन परसेंट जो है आपका आ, देखा जाए तो अच्छा खासा कैपेसिटी इन्होंने बढ़ाया है। और सी ए जी आर देखें तो इलेवन परसेंट का जो सी ए जी आर है वो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आप ये देखें तो मार्च में यदि ट्वेंटी फोर की बात करें तो यहाँ पे चार सौ छियानवे जनरेटर जो है इन्होंने इंस्टॉल किए हैं, फोर्टी नाइन परसेंट और जिसमें ज़्यादा डोमेस्टिक मार्केट में था, और उसके बाद देखें तो रिमेनिंग जो था फिफ्टी वन एक्सपोर्ट किए थे इनका। सी ए जी आर देखें तो वहाँ पे आपको सेवन परसेंट से ट्वेंटी वन परसेंट देखने को मिलता है और जनरेटर के, और डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट में तो डोमेस्टिक में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। सी ए जी आर देखें डोमेस्टिक में कम देखने को मिला सेवेंटी वन परसेंट और एक्सपोर्ट में देखें ट्वेंटी वन परसेंट है। इसके साथ देखा जाए तो अब तक देखा जाए तो F Y twenty one forty one percent have been installed in export market, जो भी इन्होंने भेजा है तो उसका forty one percent export market में देखने को मिला है। और यहाँ पे बात करें तो ये सारे का अपॉर्चुनिटी है, आफ्टर मार्केट सेगमेंट में भी देखने को मिलता है और सी ए जी आर काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। अब इनके बात किया जाए कि यदि हिस्टोरिकली देखा जाए इनका जो फिनेंशियल था तो वहाँ पे देखें तो एफ वाई ट्वेंटी से लेकर जो टोटल इनकम इनका बढ़ा है उसमें जो देखा जाए तो एटी एटीन परसेंट के सी ए जी आर से बढ़ता हुआ नजर आया। एबिटा देखें तो ट्वेंटी से अब तक का जो ट्वेंटी फोर तक देखें तो फोर्टी फाइव परसेंट का सी ए जी आर रहा है, और पैट देखें तो फोर्टी वन परसेंट का, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिला है। और इसके साथ एबिटा मार्जिन देखें तो वो भी काफ़ी बढ़िया जो है बढ़ता हुआ नजर आया है, पैट मार्जिन भी बढ़ता हुआ नजर आया है लगातार। तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस जो है हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस यदि चार साल का कंपेयर करें तो एक बढ़िया जो है आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में जब इस तरह के चार्ट दिखते हैं ना, तो वहाँ पे आपको उस कंपनी का ग्रोथ रेट आप खुद भी खुद जो है अंदाज लगा सकते हैं। जहाँ पे एबिटा 45% के हिसाब से सीजीआर से बढ़ रहा हो, पैट 41 बढ़ रहा हो, तो बड़ी बात होती है दोस्तों यहाँ पे। तो आगे हम लोग देखते हैं कि इसका पी वैल्यूएशन और डेप्ट टू इक्विटी मैंने बताया डेप्ट फ्री है और, और चीज़ें जो है क्या है और रिटर्न ऑन इक्विटी का ग्रोथ कैसा है, वो चीज़ें देखेंगे। देन टेक्निकल को हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके पहले मैं चाहूँगा जो लोग नए हैं इस चैनल पे तो अच्छा लगे वीडियो तो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि हमारा मेहनत आपको लगता है कि हाँ हम वो मेहनत कर रहे हैं और उस तरह के शेयर्स चूज करके ला रहे हैं ताकि आपको उसमें फ़ायदा मिले, तो ज़रूर जो है आप ज्वाइन कीजिए। तो यहाँ पे दे-, देखें दोस्तों तो आपको क्या दिखता है, मार्केट कैप देखें तो six thousand three hundred eighty two crore का है, डेप्ट फ्री कंपनी है। और यहाँ पे बात करें आरओई देखें तो काफ़ी बढ़िया है, 24.8% का, सॉरी आरओसी देखें तो 24.8% का, आरओई देखें तो 18.1% का आपको देखने को मिलता है। पी वैल्यूएशन देखें तो 53 का, इंडस्ट्री पी 66 पे चल रहा है, तो अभी भी काफ़ी सस्ता दिखाई देता है। और यहाँ पे बात करें तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ 23% का, सेल्स ग्रोथ काफ़ी अच्छा 14.7% का। और यहाँ पे और चीज़ें बात करें तो ऑपरेटिंग मार्जिन काफ़ी अच्छी है। और आरओई का ग्रोथ देखें तो 5 ईयर के कंपेरिजन में 3 ईयर में 16.2% देखने को मिलता है। क्वार्टरली रिजल्ट्स पे आ जाए तो आपको ये दिखेगा कि 21 से किसी क्वार्टर में 168 करोड़ था, आज की ग्रोथ जो है 264 करोड़ हो गया है। 16% का मार्जिन देखें तो लगातार आपको एक बढ़ता हुआ नजर आता है। और यहाँ पे बात करें ईपीएस, जहाँ एक क्वार्टर में पहले 2020 इक्कीस, इक्कीस के क्वार्टर में देखें तो आपका एक रुपये के नीचे था, अभी देखा जाए तो लगभग आपका 2 रुपये के आसपास पहुंच चुका है। और यहाँ पे बात करें सबसे अच्छी जो बात मुझे लगती है वो है इन्वेस्टर्स का। देखिए यहाँ पे प्रमोटर ने तो बेचा है, लेकिन खरीदा कौन है? यदि 2021 में देखें यहाँ तो आपको 2% के आसपास, 2% से थोड़ा ज़्यादा एफ आई की थी और 11% कौन था, डी आई था। प्रमोटर की जो भी होल्डिंग बेची गई है तो वो कौन एक्वायर किया, एफ आई ने एक्वायर किया है। 12.8% हो गया है, लगभग 10%, और लगभग 20% जो है आपने डी आई, 20% से ज़्यादा जो है डी आई ने यहाँ पे खरीदे हैं। तो ये बड़ी बात यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। और खास करके देखा जाए तो लास्ट क्वार्टर में भी यहाँ पे खरीदते हुए नजर आए हैं। और डी आई देखें, एफ आई देखें तो पूरा एफ वाई ट्वेंटी फोर में आपको ये खरीदते हुए नजर आए हैं। देखिए 2.61, फिर 10, फिर 11, फिर 12.8। वहाँ पे देखें तो आपको डी आई दिखेगा 16, फिर 33, 32। तो चूंकि यहाँ पे इन्होंने डबल कर लिया और थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, फिर भी देखा जाए तो इसमें जो चेंजेस देखें तो पिछले साल जो था उससे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, डबल से भी ज़्यादा। और एफ आई ने तो लगभग आपको यहाँ पे 5 गुने से ज़्यादा का जो है स्टेक बनाया है। और इसके साथ देखिए पब्लिक की होल्डिंग को भी यहाँ पे खरीदा गया, पब्लिक, पब्लिक होल्डिंग जो है यहाँ पे बेची गई है पब्लिक के द्वारा और खरीदी गई है इंस्टीट्यूशनल बाइंग जो है एफ I और डी I की तरफ से देखने को मिली है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे टेक्निकल चार्ट की। तो देखिए टेक्निकल चार्ट पे बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। मुझे क्यों सुंदर दिखाई देता है? क्योंकि यहाँ पे अप एंड डाउन तो देखने को मिलते हैं, लेकिन एक प्रॉपर चैनल दिखाई देता है। मैक्सिमम टाइम एक चैनल में आपको कम कर रहा है। देखिए यहाँ पे जब इसने हाई लगाया था आपका दो सौ छाछठ का, तो फिर आपको दो सौ इक्कीस चालीस रुपये का यहाँ पे डिप देखने को मिला था। फिर आपको एक टाइम पे देखा जाए तो सत्तासी से आप देखें तो बासठ का, तो बीस रुपये का डिप आपको यहाँ पे भी दिखा था। तो हर एक महीने में थोड़ा सा ऐसा टाइम आता है जहाँ पे ये डिप लगाता हुआ दिखाई देता रहता है। हर बार आपको इस चैनल से आपको डिप दिखाई देता रहता है। तो ये चीज़ें क्या है, ये अपॉर्चुनिटी देती है कि नीचे के लेवल पे आप एक बार खरीद के थोड़ा बहुत जो है यदि इन्वेस्ट कर लिया तो कुछ कुछ आप ट्रेडिंग पॉइंट व्यू से भी अपने प्राइस को थोड़ा सा नीचे ला सकते हैं। सपोज करो कि आपने जो है इस चैनल पे यहाँ पे आपने नहीं खरीदा, आपने सपोज करो यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिया और यहाँ पे आपने नहीं खरीदा, फिर देखा जाए तो चैनल के नीचे आता है तो इस चैनल पे आता है तो आप कुछ और एक्यूमुलेट करते हैं और फिर यहाँ पे आप बेच देते हैं। वो सारे नहीं बेचते हैं, उतना ही बेचते हैं जितना आपको प्रॉपर ट्रेडिंग की भी अपॉर्चुनिटी इसमें मिल जाती है। और साथ ही साथ लॉन्ग टर्म में भी देखें तो 2023 से अक्टूबर से ही देख लें तो छः सात आठ महीने का भी व्यू देखें तो दो सौ उनसठ रुपये का शेयर आपको 400 के ऊपर जा चुका है। तो लगभग लगभग सेवेंटी टू एटी परसेंट का रिटर्न जो है मात्र सात आठ महीने में इसने दिया है। पाँच साल के चार्ट पे देखें इसको तो आपको ये दिखाया गया कि अच्छा खासा जो है आपको ये रिटर्न देता हुआ नजर आया है। और चार्ट पैटर्न को भी देखें तो चाहे दस साल पे देख ले तो आपको बढ़िया जो है रिटर्न देखने को मिला है। तो यहाँ देखें दोस्तों क्या था, अगस्त में देखिए पच्चीस रुपये का शेयर था, आज चार सौ रुपये के ऊपर निकल चुका है। और यहाँ देखें तो अप्रैल 2022 में सत्तर रुपये का था, काफ़ी अच्छा रिटर्न है। और बात करें 2023 फरवरी का या हम जून का ही देखें तो मई जून में ये दो सौ रुपये बत्तीस रुपये के आसपास था, तो आपका पैसा जो है एक साल में आपका डबल कर चुका है। अब यहाँ पे देखिए, चूंकि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आपका पी वैल्यूएशन काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे देखिए इंडस्ट्री पी के मुकाबले कम है, तो मुझे लगता है यहाँ से दो सौ रुपये तक के चांसेस और हमें बन के दिखाई दे सकते हैं। मतलब पाँच सौ का पहला हमारा टारगेट होना चाहिए और नेक्स्ट टारगेट जो हमारा 600 की तरफ आपको बढ़ता हुआ दिखाई देना चाहिए, क्योंकि ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे है और रिजल्ट जो भी साल दर साल पे भी देखें तो आपको अच्छा खासा इसमें ग्रोथ देखने को मिला है। ऑपरेटिंग मार्जिन लगातार बढ़ते हुए नजर आया है। अर्निंग देखें तो दो रुपये का अर्निंग जो है आज सात रुपये का हो चुका है और हर साल आपको इंप्रूवमेंट यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसके साथ आर ओ ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। प्रॉफिट ग्रोथ ट्वेंटी फोर परसेंट का, सेल्स ग्रोथ देखा जाए तो फिफ्टीन परसेंट का, और अभी तक देखा जाए तो इस साल सेवेंटी थ्री परसेंट का, तीन सालों में देखा जाए तो एक सौ तीन परसेंट के हिसाब से रिटर्न दिया है। तो ये सारी चीज़ें भी काफ़ी अच्छी हैं, इसको आप देख सकते हैं। और यहाँ से यदि मैं टारगेट एक्सपेक्ट करूँ, और मैं देखिए ये चीज़ें जो हैं अपलोड कर दिया था कल के बाद में टे-, टेलीग्राम चैनल पे, तो आपको वहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन मिल गई थी मार्केट आवर में। अब यहाँ पे चूँकि ब्रेकआउट भी आपको चैनल पे दिखाई देता है, आपको यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिलता है। तो यहाँ से भी चूँकि यहाँ पे आपको छोटा सा स्टॉप लॉस जो है दो सौ बानवे, दो सौ नब्बे का लगा के यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढी जा सकती है। और चैनल के नीचे आता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, इस चैनल पे आता है तो यहाँ पे छोटे आप यहाँ पे एवरेज कर सकते हैं। देखिए इस पूरे साल में बहुत उतार चढ़ाव आया होगा, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो टीडी पावर में बहुत ज़्यादा जो है गिरावट, बहुत ज़्यादा जो है आ, मतलब बहुत स्टेबल रहा है। तो चार्ट मुझे पैटर्न जो है काफ़ी अच्छा रहा है। इस पूरा देखें तो आपको एक बढ़िया पैटर्न जो है नज़र आता है। जब भी चलता है तो आपको high and high and high लगाता हुआ चला जाता है। तो ये चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि मुझे डिस्कस करना था और ये सारे जो वीडियो थे मैंने जो बनाया ये वीडियो, तो ये सारी चीज़ें जो है एजुकेशनल पर्पज़ के लिए थी। आप कोई भी डिसीजन लेते हैं, मार्केट में उतरते हैं तो उसके पहले जो है या अपना ऑन रिसर्च कीजिए और नहीं तो किसी फाइनेंशियल जो एडवाइज़र है आपका उससे बात कीजिए जो कि सभी रजिस्टर्ड होना चाहिए, उनसे आप बात कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.